हेलो दोस्तों, mithlesh kumar YouTube channel में आप सभी को स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में सामान्य विज्ञान से महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। चलिए दोस्तों प्रश्न स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ऊंचाई की जगहों पर पानी 100 डिग्री सेल्सियस के नीचे के तापमान पर क्यों उबलता है? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट आंसर कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए, क्योंकि वायुमंडलीय दाब कम हो जाता है अतः उबलने का बिंदु नीचे आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, साबुन के बुल-, बुलबुले के अंदर का दाब। चलिए दोस्तों बताइए कि साबुन के बुलबुले के अंदर का दाब क्या होता है दोस्तों। आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात संकेत है कि मौसम। चलिए दोस्तों बताइए कि वायु दाब मापी की रीडिंग में अचानक गिरावट इस बात संकेत है कि मौसम, मौसम में क्या परिवर्तन होता है दोस्तों बताइए। चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों कि तूफानी होगा। जब अचानक रीडिंग नीचे आएगा दोस्तों तो तूफानी आने लगता है दोस्तों, और धीरे धीरे ऊपर जाता है तो दोस्तों मौसम साफ होने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है क्यों? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए कि प्रेशर कुकर में क्यों खाना जल्दी पकता है। चलिए दोस्तों, चलिए दोस्तों आप सभी का आंसर करेक्ट है दोस्तों ऑप्शन बी, जो अधिक दाब पर पानी अधिक ताप, तापक्रम पर उबलने लगता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्यों? चलिए दोस्तों बताइए, इसका आंसर कीजिए कि हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है, क्यों फट जाता है दोस्तों? इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, वायु, वायु दाब बढ़ जाता है। माफी चाहता हूं दोस्तों, वायु दाब घट जाता है। हाइड्रोजन से भरा रबड़ का गुब्बारा वायु में ऊपर जाकर फट जाता है क्योंकि वायु दाब घट जाता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस कारण होता, होता रहता है? चलिए दोस्तों बताइए, सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस कारण होता रहता है? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। सूर्य में निरंतर ऊर्जा का सृजन किस कारण होता रहता है? चलिए दोस्तों आपका सही जवाब है दोस्तों नाभिकीय संलयन, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? चलिए दोस्तों आंसर कीजिए, चाबी भरी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? चलिए दोस्तों आपका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी स्थिर ऊर्जा होता है दोस्तों। चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है दोस्तों? स्थिर ऊर्जा होती है। जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार परिवर्तन हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए दोस्तों, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए आंसर कीजिए, आंसर दीजिए दोस्तों, फटाफट कीजिए। चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी स्थिर ऊर्जा। जब हम रबड़ के गद्दे वाले सीट पर बैठते हैं या गद्दे पर लेटते हैं तो उसका आकार अपवर्तित हो जाता है, ऐसे पदार्थ में पाया जाता है स्थिर ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? चलिए दोस्तों बताइए इनमें से कौन कौन से हैं जो गतिज ऊर्जा नहीं है। चलिए दोस्तों आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए। निम्न में से किसमें गतिज ऊर्जा नहीं है? चलिए दोस्तों आपका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन डी, खींचा हुआ धनुष में गतिज ऊर्जा नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जब जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा। चलिए दोस्तों बताइए कि जब एक चल वस्तु की गति दुगनी हो जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा होती है। चलिए दोस्तों आपका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, चौगुनी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा नियम इस कथन को वैध ठहराता है कि द्रव्य का न तो सृजन किया जा सकता है और न ही विनाश? चलिए दोस्तों इसका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, ऊर्जा संरक्षण का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, साइकिल चलाने वाले मोड़ तले समय क्यों झुक जाता है? चलिए दोस्तों बताइए कि साइकिल चलाने वाले मोड़ तले समय क्यों झुक जाता है। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट आंसर दीजिए दोस्तों। अगर वीडियो सब आप, आप सभी को अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए। चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ऑप्शन बी, क्योंकि वह वह झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार के अंदर बना रहे, वह उसे गिरने से बचाएगा। चलिए दोस्तों, साइकिल चलाने वाले मोड़ तले समय क्यों झुकते हैं? तो वह झुक वह झुकता है ताकि गुरुत्व केंद्र आधार आधार के अंदर बना रहे, वह उसे गिरने से बचाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है? चलिए दोस्तों आपका सही आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, अपकेंद्र बल। दूध से क्रीम निकालने में कौन सा बल लगता है दोस्तों? तो अपकेंद्र बल लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो, चलिए तो इसका आंसर कीजिए, जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए। चलिए दोस्तों इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? चलिए दोस्तों इसका आंसर दीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। चलिए दोस्तों बताइए, एक लिफ्ट में किसी व्यक्ति का प्रत्यक्ष भार वास्तविक भार से कम होता है जब लिफ्ट जा रही हो। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, त्वरण के साथ नीचे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? चलिए दोस्तों बताइए, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों आप सभी का करेक्ट जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी, एक बटा छः भाग। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, लोलक की कालावधि होती है। चलिए दोस्तों बताइए, लोलक की कालावधि बताइए। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए।
चलिए दोस्तों, इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, लंबाई के ऊपर निर्भर करता है लोलक। इसमें देखिए दोस्तों, ठंड मौसम में, सर्द मौसम में लोलक की अवधि घटता है और गर्मी, गर्मी में लोलक का अवधि बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, लोलक घड़ी, लोलक घड़ी गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए। लोलक घड़ी गर्मियों में क्यों सुस्त हो जाती है? चलिए दोस्तों, इसका जवाब दीजिए, फटाफट दीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी, लोलक की लंबाई बढ़ जाती है जिसे कई दोलन में लगा हुआ समय बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल। चलिए दोस्तों बताइए, अगर किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा दोस्तों? चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए। चलिए दोस्तों, आप सभी का करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पार्श्व विकृत तथा अनुदैर्ध्य विकृत के अनुपात को कहते हैं। चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए। पार्श्व विकृत तथा अनुदैर्ध्य विकृत के अनुपात को क्या कहते हैं? चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए। चलिए दोस्तों, इसका आंसर दीजिए, फटाफट दीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, इसका आपका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए, पावसो अनुपात। पावसो अनुपात कहते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वर्षा की बूंद गोलाकार होता है। चलिए दोस्तों बताइए कि वर्षा के बूंद गोलाकार होता है। चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, आपका इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए, सतही तनाव के कारण। वर्षा के बूंदा गोलाकार होता है दोस्तों, क्योंकि सतही तनाव के कारण वर्षा का गोल बूंदा गोलाकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, तेल दीप की बत्ती में तेल खाली स्थान के कारण ऊपर जाता है। चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए। तेल दीप की बत्ती में तेल खाली स्थान के कारण ऊपर उठता है। चलिए दोस्तों, इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, आपका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी, केसी तत्व के कारण। केसी तत्व के कारण ऊपर तेल जाता है दोस्तों बत्ती में। बत्ती के द्वारा लैंप में किसी तत्व के कारण तेल ऊपर चढ़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, श्यानता की इकाई है। चलिए दोस्तों इसका बताइए कि श्यानता की इकाई है। चलिए दोस्तों इसका श्यानता की इकाई क्या है? ऑप्शन ए पवाइज। चलिए दोस्तों श्यानता की इकाई क्या है? पवाइज है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक है। चलिए दोस्तों बताइए उत्प्लावकता से संबंधित वैज्ञानिक हैं। चलिए दोस्तों बताइए, फटाफट आंसर कीजिए दोस्तों। दोस्तों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करना ना भूलें दोस्तों। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए। चलिए दोस्तों आप सभी का आंसर है ऑप्शन ए आर्किमिडीज। उपलब्धता से संबंधित वैज्ञानिक हैं आर्किमिडीज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित थे। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए। महान वैज्ञानिक आर्किमिडीज संबंधित थे, क्या चीज़ से संबंधित थे दोस्तों? आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों। चलिए दोस्तों इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन डी ग्रीस से। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ध्वनि तरंग की प्राकृतिक होती है। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए। ध्वनि तरंग की प्राकृतिक होता है। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए। चलिए दोस्तों आपका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी अनुदैर्ध्य से। ध्वनि तरंग की प्राकृतिक होती है दोस्तों, अनुदैर्ध्य तरंग से होते हैं, अनुदैर्ध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अपने उड़ान पंथ में अवरोधकों की पहचान के लिए चमगादड़ निम्नलिखित तरंगों में से कौन सी एक तरंग का उपयोग करता है? चलिए दोस्तों बताइए। अपने उड़ान पंथ में अवरोधकों की पहचान के लिए चमगादड़ निम्नलिखित तरंग में से कौन सी एक तरंग का उपयोग करता है? चलिए दोस्तों बताइए। जिस समय चमगादड़ उड़ते हैं कौन से तरंग छोड़ते हैं दोस्तों? इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों आप सभी का सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी प्रश्रव्य तरंग छोड़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, प्रश्रव्य के ध्वनियां हैं जिनकी आवृत्ति होती है। चलिए दोस्तों बताइए, प्रश्रव्य प्रश्रव्य के ध्वनियां हैं जिनकी आवृत्ति होती हैं। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए, फटाफट कीजिए दोस्तों।
चलिए दोस्तों, आपका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन ए बीस हजार हर्ट्ज से अधिक। ये चमगादड़ सुन सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, ध्वनि तरंग है। चलिए दोस्तों बताइए, ध्वनि तरंग है। चलिए दोस्तों इसका आंसर कीजिए फटाफट। ध्वनि तरंग है एक ऑप्शन ए। क्या दोस्तों? ऑप्शन ए लंबवत है। दोस्तों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, ना भूले दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।